हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, स्वागत है आप सबका nikunj boutique में। मैं रेनू आज आपके लिए लेके आई हूँ Collar Neck Design. तो इस तरह से हमने आगे पीछे के पार्ट को कट कर लिया है। आठ इंच हमने तीरा लिया है और आठ इंच ही हमने मोहरे इस तरह से मोड़े लिए हैं। आधा इंच जो है ऊपर से शोल्डर डाउन कर दिया है और इस तरह से आठ इंच मोड़े लिए हैं। अब हम लेंगे बुकरम का एक पीस लेंगे जो कि लंबाई जिसकी है चौदह इंच और चौड़ाई है दो इंच। ये चिपकने वाला पेस्टिंग वाला पेपर पेस्टिंग है, बुकरम है चिपकने वाली, और इसको इस तरह से हाफ से फोल्ड कर देंगे बीच से। अब हम यहाँ पे एक मार्क लगाएंगे, एक इंच का नीचे से हमने छोड़ना है और यहाँ पे बिल्कुल एक सूत जितना हमने एक मार्क लगा लेना है। बिल्कुल एक पैर की जितनी सिलाई होती है उतना यहाँ पे एक निशान लगा लेंगे। ये देखिए, और इस पे इस तरह से पिन लगा लेंगे ताकि जब हम कटिंग करें तो ये फिसले ना। और इस तरह इसको जो हमने निशान लगाया उस निशान से इसको कट कर देंगे। तो देखिए इतना सा अंदर का जो गैप आएगा वो इस तरह से रहेगा। अब हमने जो सामने वाला पार्ट है हमारा उसका गला कट करना है तीन इंच चौड़ाई और तीन इंच ही हम इस तरह से लंबाई लेंगे और इसको इस तरह से मिला देंगे और इसको कट कर लेंगे। ये हमारा सामने का नेक रहेगा। अब हमने आर्म होल की कटिंग करनी है। इस तरह करीब पौना इंच की इस तरह हम कटिंग कर देंगे। अब इसको हमने पट्टी को पेपर पेस्टिंग वाली जो पट्टी थी उसको हमने कपड़े पे पेस्ट कर लिया और आधा आधा इंच कपड़ा रखा था उसको इस तरह से अंदर की तरफ फोल्ड करके स्टिच कर दिया। इसको सिलने के बाद हमने फ्रंट पार्ट को लेना है। इस तरह फ्रंट पार्ट को लेंगे लेकिन उसकी रॉन्ग साइड हमने लेनी है। ये हमारी उल्टी साइड है और ये सीधी साइड है, तो पट्टी हमने उल्टी साइड रखनी है और ये सीधी तरफ पलट के आ जाएगी। नॉर्मली हम रखते हैं सीधी तरफ और वो उल्टी तरफ चली जाती है। ये हम रखेंगे उल्टी तरफ और ये सीधी तरफ आ जाएगी। बिल्कुल सेंटर में हमने इस तरह से इसको चेक कर लेना है और बिल्कुल सेंटर में रखते हुए इस तरह से पिन लगा लें या आप इस पर कच्ची सिलाई लगा लें और इस तरह बिल्कुल सेंटर में इसको फिक्स कर दे रख के।
मैं इस पर पिन लगा रही हूँ। अब हमने सिलाई लगानी है, बुकरम के बिल्कुल किनारे किनारे पे लगानी है हमने, बुकरम के ऊपर नहीं आनी चाहिए, बिल्कुल साथ साथ में हमने नीचे इस तरह से सिलाई लगानी है। अब इसको हमने सेंटर से कट कर लेना है और कट करने के टाइम में ये ध्यान रखना है, देखिए पीछे से बिल्कुल एग्जैक्ट हमारा ये सेंटर में आया है, तो पीछे से भी एक बार चेक कर लें। और इसको जब कट करेंगे तो आपका जो सिलाई वाला धागा है वो बिल्कुल भी कटे नहीं, बिल्कुल बराबर दोनों तरफ एक जैसा मार्जिन आए। कटिंग के बाद इस तरह से कट करना है। अब हमने इसको पलट लेना है और पलट के आप इसको सीधी तरफ ले आएंगे पट्टी को। पलटने के बाद आप इस पे आयरन कर लें ताकि ये अच्छे से सेट हो जाए। देखिए आयरन कर ली है। अब मैं ये रेडीमेड पाइपिंग इस तरह इस्तेमाल करूँगी, तो आप इस तरह से नॉर्मल घर पे भी पाइपिंग बना के इस्तेमाल कर सकते हैं। और जब हम इस पे स्टिच करेंगे किनारे पे तो पाइपिंग को इस तरह से रख देंगे, बिल्कुल किनारे किनारे पे हमने इसको पाइपिंग को लगाना है। अब यहाँ कॉर्नर पे आएंगे तो बिल्कुल अच्छे से फिनिशिंग के साथ हमने लगाना है। तो इस तरह से कॉर्नर पे नुकीली चीज़ ले लें और उससे अंदर वाला जो पोर्शन है उसको अंदर कर दें। जितना पाइपिंग हमने बाहर रखनी है सिर्फ उतना इस तरह से रखते हुए सिलाई लगा दें। बिल्कुल कॉर्नर पे अच्छे से हमने फिनिशिंग के साथ इसको तैयार करना है। तो ये देखिए बिल्कुल खूबसूरत के साथ, खूबसूरती के साथ हमारे कॉर्नर तैयार हुए हैं, बिल्कुल फिनिशिंग के साथ। तो इसी तरह से हमने कॉर्नर्स पे और साइड में लगाते हुए इसको कंप्लीट कर लेना है। तो ये देखिए बहुत ही सुंदर लग रही है ये। अब हमने बीच से इसको जॉइंट करना है, जो गैप है उसको फिल करना है। तो एक नॉर्मल पट्टी लेंगे, ये तीन इंच चौड़ी है, और इसको इस तरह से ऊपर की तरफ से फोल्ड कर देंगे और फिर डबल फोल्ड करके इसको ये देखिए इस तरह ऊपर से करीब हमने यहाँ पे निशान लगाना है ढाई से तीन इंच, जितना आप खुला रखना चाहते हैं उतना रख सकते हैं। तो मैंने तीन इंच यहाँ से खुला रखा है और पट्टी को इस तरह से जो खुली वाली साइड थी पट्टी की वो अंदर की तरफ रखते हुए इसको एक इंच पट्टी जो है बाहर की तरफ रखी है हमने और इसको इस तरह से सिल दिया है। अब हमने यहाँ पे कपड़े के ट्रायंगल बना के लगाने हैं। तो कपड़े, कपड़ा ले लेंगे, जैसे चार इंच चौड़ा और चार इंच लंबा है ये, और इस तरह से इसको फोल्ड करके ट्रायंगल तैयार कर लेंगे। और ट्रायंगल जितना आपने छोटा बड़ा बनाना है, दिखाना है, उतना आप बना सकते हैं। तो ये लगभग इस तरह के डिज़ाइन में जो है ये इतना सा ही साइज़ जो है अच्छा लगता है। तो दो इंच के इस तरह से चौकोर टुकड़े लेके ट्रायंगल तैयार कर लेंगे और एक के साथ एक इस तरह से रखते हुए इसको लगा लेंगे। यहाँ पे आप लूप भी लगा सकते हैं, सिंपल बटन भी लगा सकते हैं और इस तरह से ये ट्रायंगल पीस भी बना के लगा सकते हैं। तो अब जितना आपने ओपन रखना है उतने एरिए पे ये ट्रायंगल लगा दें और उसके बाद जो है यहाँ पे डबल सिलाई लगा के इसको कंप्लीट कर लें। ऊपर से फिनिशिंग कर देंगे, जो एक्स्ट्रा कपड़ा लग रहा है उसको कट कर देंगे। अब हमने कॉलर तैयार करनी है, दोनों को बराबर कट कर लेंगे। ये सामने का पार्ट है और ये हमारा पीछे वाला पार्ट है। तो इस तरह पीछे वाले पार्ट को लेंगे और इसकी जो है नेक कट करेंगे, एक इंच गहरी लेंगे और तीन इंच इस तरह से और इसको गुलाई में कट कर देंगे। इसके बाद हमने आगे और पीछे के जो शोल्डर हैं दोनों को जॉइंट कर लेना है। दोनों पार्ट को इस तरह से रखेंगे और जॉइंट कर देंगे। दोनों शोल्डर जॉइंट होने के बाद अब हमने इस तरह से कमीज को लेना है। ये देखिए दोनों हमारे शोल्डर जॉइंट हो गए हैं। अब हमने इस तरह से पकड़ना है इसको, कमीज को, और यहाँ पे इसको इस तरह डबल पकड़ के इसकी गले की जितनी भी लंबाई हो रही है उतनी हमने यहाँ पे चेक करनी है। तो इस तरह से दोनों, इस तरह दोनों पार्ट को पकड़ के और गुलाई में इसको नाप लेंगे। तो सवा नौ इंच के आसपास इसकी जो है आ रही है, जितना भी इसका घेरा है। तो सिंगल भी आप इस तरह से एक बार जो दोबारा चेक कर सकते हैं ताकि अच्छे से पता चल जाए। तो साढ़े अठारह इंच सेम आ रहा है, नौ का जैसे वो खुल के अठारह इंच हो जाएगा, सवा नौ था तो साढ़े अठारह ही इंच हमारा ये तैयार होगा। तो इस तरह से ये बुकरम ली है पेस्टिंग वाली, आठ इंच ये डबल में है, लंबी और चौड़ाई पाँच इंच है। तो हमने इसमें राउंड में कॉलर नेक कट करनी है, तो तीन इंच इस तरह से निशान लगाएंगे, बंद वाली तरफ है ये, और यहाँ से इस तरह एक राउंड शेप लगा देंगे। नॉर्मली जैसे हम गला बनाते हैं राउंड शेप में, उसी तरह से यहाँ पे निशान लगाना है। फिर इंची टेप को रख के इस तरह से चेक करेंगे कि सवा नौ इंच हमारा कहाँ तक आ रहा है। थोड़ा सा इसमें कम हो रहा है, फिर से दोबारा एक और राउंड लगाएंगे, थोड़ा सा इसको बढ़ा के लगा देंगे। ये छोटा लग रहा था, अब हम दोबारा चेक करेंगे। तो ये देखिए यहाँ पे तो सवा नौ था, सवा नौ पे इस तरह से मार्क कर लेंगे और इस तरह हमने अच्छे से राउंड शेप जो है ड्रॉ कर लेनी है। और जो हमने जितनी इंच की कॉलर लगानी है उतनी इंच का इस तरह से मार्क लगा देंगे। मैं पौना इंच की चौड़ाई रख रही हूँ कॉलर की, और इस तरह पूरे पे हमने निशान लगाते हुए इसको तैयार करना है। तो ये देखिए ये हमारी कॉलर जो है निशान लग के तैयार हो गई है। अब हमने इसको कट करना है, तो एक पिन लगा लेंगे और इसके बाद जो है इसको इस तरह से कट कर देंगे। अब इसको कपड़े के ऊपर पेस्ट कर लेंगे। तो मैंने इसको देखिए खुलने के बाद जो है इसकी शेप इस तरह से आएगी। अब कपड़े पे मैंने इसको पेस्ट कर लिया है, कपड़ा जो है डबल फोल्ड में है और यहाँ से गुलाई करते हुए इसको स्टिच करना है। बिल्कुल किनारे किनारे पे सिलाई लगानी है, बुकरम के ऊपर सिलाई नहीं लगनी चाहिए, कपड़े के ऊपर ही सिलाई लगानी है, बिल्कुल बुकरम के साथ साथ।
बस राउंड शेप तक इस तरह से लगा के हमने इसको कंप्लीट कर लेना है और जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है उसको हटा देंगे, सिर्फ आधा इंच का फैब्रिक बाहर की तरफ हो और इस तरह कट लगा देंगे छोटे छोटे। सेम तरीके से बाहर की तरफ जितना हमारा सिलाई में कपड़ा जाएगा, मार्जिन जितने जितना हमें चाहिए उतना ही रखना है और इस तरह से कॉलर को तैयार कर लेंगे। तो ये देखिए बिल्कुल फिनिशिंग के साथ हमारी राउंड नेक तैयार हुई है। अब एक बारी हम इस तरह से रख के चेक कर लेंगे और फिर इसको स्टिच करेंगे। तो जिस कपड़े पे हमारी बुकरम पेस्ट है वहाँ से हमने इसको लगाना स्टार्ट करना है। कमीज हमारा सीधा रखा हुआ है और स्टार्ट करेंगे इस तरह से। डबल स्टिच करते हुए धीरे धीरे हमने जो है इसको स्टिच करना है, बिल्कुल भी खिंचाव नहीं करना है कपड़े में। बुकरम भी हमारे बिल्कुल हल्के हाथ से पकड़ी जानी चाहिए और कमीज वाला पार्ट भी बिल्कुल हल्के हाथों से। इस तरह से इसको हाफ तक लगा के इसको अलग कर देंगे। अब हम दूसरी तरफ से लगाना स्टार्ट करेंगे। इससे क्या है, फिनिशिंग जो है थोड़ी अच्छी आती है। तो अब हम इस तरफ से रखना स्टार्ट करेंगे और सिल देंगे इसको। धीरे धीरे हमने इस तरह से इसको लगाना स्टार्ट करना है। तो ये देखिए हाफ तक हमने दूसरी तरफ लगा दिया था और हाफ अब इस तरह से कंप्लीट हो गया है। तो ये हमारी इस तरह कॉलर बन के तैयार हो गई है। तो देखिए ये सामने से बहुत ही सुंदर राउंड शेप आई है और पीछे से भी बिल्कुल कहीं पे भी चुनट या झोल नहीं है। तो इस तरह से ये कंप्लीट हो गई है, लेकिन अभी ये खुली हुई है, इसको बंद करना है। तो अंदर की तरफ जितना भी मार्जिन है उसको अंदर कर लेंगे। ये देखिए मार्जिन जितना भी है उसको अंदर कर लेंगे और इसको भी फोल्ड करके अंदर की तरफ कर देंगे। तो इस तरह ना ही तुरपाई करने की ज़रूरत है और बिल्कुल पैक हो जाएगा कॉलर हमारा। एक्स्ट्रा जितना भी फैब्रिक नज़र आ रहा है उसको अंदर की तरफ फोल्ड कर देंगे। और सिलाई हमने वहीं पे लगानी है जो पहले हमारी सिलाई लगी है, कॉलर को हमने अटैच किया है कमीज के साथ, सेम उसी सिलाई के ऊपर सिलाई लगानी है क्योंकि ये सिलाई हमारी बाहर की तरफ दिखाई देगी।
तो इसका हमने बिल्कुल ध्यान रखना है। अगर आप सिलाई जो है मशीन से फिनिशिंग के साथ नहीं लगा सकते हैं तो आप इसको अंदर की तरफ इस तरह से फोल्ड करके तुरपाई भी कर सकते हैं, उससे भी फिनिशिंग बहुत ही अच्छी आती है। अगर आप सिलाई मशीन वाली सिलाई अच्छे से लगा सकते हैं तो इस तरह से लगा के इसको कंप्लीट करें। आगे की तरफ भी हमने जो मार्जिन है, कपड़ा है, उसको अंदर की तरफ कर देना है, बाहर बिल्कुल भी ना दिखाई दे, और इस तरह इसको कंप्लीट कर लेना है। तो कॉलर हमारी लग के तैयार हो गई है। फिनिशिंग कर दें इसकी धागे वगैरह कट करके। और ये देखिए बहुत ही सुंदर हमारी लग के ये कॉलर रेडी हो गई है। और इस पे इस तरह से आप बटन वगैरह लगा के कंप्लीट कर लें। और फाइनल लुक के लिए आप मुझे इंस्टाग्राम पे भी देख सकते हैं, वहाँ पे आप मुझे फॉलो करें। और वैसे इसकी जो फाइनल लुक आई है वो कुछ इस तरह से है। इसका ग्रीन दुपट्टा है। और फ्रेंड्स, आपको कैसी लगी वीडियो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना, शेयर व लाइक करना। और आप मेरे चैनल को पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास तुरंत पहुंचे। देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं किसी और इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय। लाइक करना बिल्कुल ना भूलें।